Good morning students. This video is for grade 2 and today we are going to read chapter number 2 uses of computer. Okay, so let's start. Computer is a very useful machine. इसका मतलब है कंप्यूटर एक बहुत यूज़फुल मतलब जिसे हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, जो हमारे बहुत काम में आती है, ऐसी एक मशीन है। It is used at several places such as home, school, hospital etcetera. Computer जो है वो बहुत सारी जगहों पे यूज़ होता है, जैसे कि स्कूल, हॉस्पिटल, ऑफिस, होम और भी बहुत सारी जगह है। So now we are going to see some, read some places where computers are used and what is the purpose behind using computer in some places. So first, in schools, used in library for keeping records of books. Okay, library, school की जो लाइब्रेरी होती है उसमें बहुत सारे बुक्स होते हैं, तो उनका रिकॉर्ड रखने के लिए computer is necessary. Keeping the details of students and teachers. बहुत स्कूल में बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, तो हर एक का नाम, एड्रेस और ऐसी सारी डिटेल्स, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी डिटेल्स जो होती है वो कंप्यूटर में स्टोर की जाती है, स्टूडेंट्स की एज वेल एज टीचर्स की, right. So making time table and preparing results. Students का जो टाइम टेबल होता है, जो प्रोग्रेस रिपोर्ट कार्ड होता है, वो बनने के लिए, वो बनाने के लिए हमें कंप्यूटर की स्कूल में ज़रूरत पड़ती है, right. Now in shops, keeping the details of items. Computer की ज़रूरत शॉप में बहुत सारी चीज़ें शॉप में बेचने के लिए रखी होती है, तो किसकी क्वांटिटी कितनी है, कितना, कितनी चीज़ें स्टॉक में है, कितनी चीज़ें ख़त्म हो गई है, कौन सी चीज़ें कब मंगवानी है, इसका सारा डिटेल रिकॉर्ड हम कंप्यूटर में जो स्टोर कीपर्स होते हैं, वो शॉपकीपर्स और स्टोर कीपर्स वो कंप्यूटर में सेव करके रखते हैं। For printing bills, recording the movements of customers. हमने सामान लेने के बाद हमें जो बिल मिलता है वो प्रिंटेड बिल कंप्यूटर्स की हेल्प से ही निकलता है। प्लस सिक्योरिटी कैमरास लगाए गए होते हैं जिससे कौन कब स्टोर में आया, कौन कब निकला, ये सारी मूवमेंट जो होती है उस पर भी ध्यान रखने के लिए कंप्यूटर हेल्प करता है। Now in banks, so maintaining the accounts of customers, withdrawing money from ATM machine. ATM machine means automated teller machine, उसका फुल फॉर्म है। Now maintaining accounts of customers, bank में सबके अकाउंट्स होते हैं, सब अपने पैसे रखने जाते हैं, तो ये किसके अकाउंट में कितने पैसे हैं, कब किसने कितने पैसे डिपॉजिट किए, मतलब अपने अकाउंट में जमा किए, या कितने किसने विड्रॉ किए, विड्रॉ मतलब निकाल लिए, तो ये सारा रिकॉर्ड जो है वो कंप्यूटर की हेल्प से बैंक में रखा जाता है। तो हम हमारे पास पासबुक होता है, तो उस पासबुक में एंट्री करवानी होती है कि कितने पैसे आए, कितने पैसे निकाले, ये सारा पासबुक पे एंट्री करने का काम भी कंप्यूटर की हेल्प से होता है, right. Now we will see some more examples. See, at offices, offices में भी कंप्यूटर का यूज होता है। So typing and printing letters, storing a lot of information, sending emails, files etcetera. Okay, office में कंप्यूटर का यूज़ किस लिए होता है? तो टाइपिंग के लिए, प्लस प्रिंटिंग लेटर्स। कुछ लेटर टाइप किया है तो उसे प्रिंट भी करना पड़ता है प्रिंटर की हेल्प से, तो प्रिंटर और कंप्यूटर अटैच रहते हैं तो प्रिंट निकल जाता है। ओके, बहुत सारा वर्क जब करते हैं तो वो वर्क को स्टोर करना, सेव करना भी बहुत ज़रूरी होता है, तो वो भी कंप्यूटर में सेव किया जाता है। प्लस इंटरनेट की हेल्प से हम ईमेल कर सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह पर जो फाइल्स है वो सेंड कर सकते हैं। और ये जो ईमेल्स और फाइल्स होते हैं ये जब हम सेंड करते हैं तो ये कुछ ही सेकंड्स में यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह पहुँच जाती है, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में। फिर वो कंप्यूटर, एक कंप्यूटर इंडिया में हो और हमें जहाँ पे मेल करना है वो यूएसए में करना हो तो भी कुछ सेकंड्स में ही वो मेल वहाँ पे पहुँच जाता है। इतना फास्ट इंटरनेट और कंप्यूटर काम करता है, right. Now at home, playing games, listening to songs and watching movies, doing homework, right. घर में कंप्यूटर्स होते हैं तो हम क्या करते हैं, कभी-कभी उसमें गेम्स खेल लेते हैं, कभी म्यूज़िक लगाते हैं, तो कभी हम मूवीज़ देख लेते हैं, कार्टून्स देखते हैं, और कभी-कभी अगर हमारे प्रोजेक्ट्स हैं तो प्रोजेक्ट करने के लिए हेल्प होता है। कभी हमारा होमवर्क हो जिसमें कंप्यूटर की हेल्प पड़ने वाली हो तो हम कंप्यूटर भी होमवर्क करने के लिए यूज़ करते हैं। Now at hospital, keeping the details of patients, Getting information about diseases and their causes, preparing medical reports. अब हॉस्पिटल में कंप्यूटर का यूज़ क्या है? तो सबसे पहले वही कि पेशेंट्स जब आते हैं तो उन पेशेंट्स का नाम, एज, उन्हें किस तरीके की बीमारी है, ये सारा रिकॉर्ड रखने के लिए कंप्यूटर यूज़ किया जाता है। एक बार बीमारी का पता चले तो वो बीमारी के कॉजेस, कॉजेस मतलब ये बीमारी क्यों हुई, उस वो वजह ढूंढनी होती है, उसमें भी कुछ कंप्यूटराइज टेस्ट होते हैं, उससे पता चलता है। फिर एक बार अगर वजह पता चल गई, अगर हमें कॉज पता चल गया तो उसका डायग्नोस भी पता चल जाता। डायग्नोस मतलब इलाज, उसका क्या इलाज है, क्या ट्रीटमेंट देनी चाहिए, ये डॉक्टर्स को हेल्प होती है समझने में। तो ये जो कुछ टेस्ट्स करते हैं, हम जब हॉस्पिटल में जाते हैं तो कुछ टेस्ट डॉक्टर हमें करने बोलते हैं, तो वो जो टेस्ट होती है वो कंप्यूटराइज्ड होती है, मतलब कंप्यूटर की हेल्प से होती है। प्लस जब डायग्नोज हो जाए कि बीमारी क्या है, उसका इलाज क्या करना है, तो फिर मेडिकल रिपोर्ट्स बनते हैं। तो ये जो रिपोर्ट्स बनते हैं अगेन उसमें भी कंप्यूटर का ही हेल्प होता है। तो हॉस्पिटल में भी कंप्यूटर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हम देखते हैं, हम हॉस्पिटल में गए, हर एक चीज़ की जो अभी आइज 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 चेकअप करना हो, ईयर चेकअप करना हो, एक्सरे निकालना हो, कुछ भी करना हो, हार्ट का चेकिंग करना हो, ब्रेन का एमआरआई करना हो, स्कैन करना हो, कुछ भी करना हो तो कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है। हर एक चीज़ अब कंप्यूटराइज्ड हो गई है, तो हॉस्पिटल में तो कंप्यूटर्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Now in designing, designing clothes, cars, machines, buildings, making cartoon films etcetera. Computer की हेल्प से हम डिज़ाइंस बना सकते हैं। जो कार्स, कार्स बनती है, नए नए मॉडल्स बनते हैं, मशीन्स नई नई बनती है, नए नए फैशन के कपड़े जो बनते हैं, ये सारे पहले उनकी डिज़ाइन कंप्यूटर में बनाई जाती है। वो डिज़ाइन बन के रेडी होती है, तब उस तरीके की कंपनी में या फैक्ट्री में उसका प्रोडक्शन होता है। मतलब एक बार कंप्यूटर पे बनाते हैं, उसके बाद ही मशीन्स उस तरीके से उन्हें बनाई जाती है। कार हो या कोई मशीन्स हो या कपड़े हो, वो उनको बाद में बनाया जाता है, बट उनके डिज़ाइंस जो है उसके लिए बनाने के लिए कंप्यूटर की ही हेल्प लगती है। Now designing and printing newspapers, books and magazines.
डिज़ाइन हम आपका जो कंप्यूटर का टेक्स्ट बुक है या कोई भी टेक्स्ट बुक्स है तो उन टेक्स्ट बुक की जो डिज़ाइन है, उसमें जो पिक्चर्स रखे जाते हैं, जो टाइप किया जाता है, जो हम रीड करते हैं, वो सब पहले कंप्यूटर पे उसकी डिज़ाइन बनती है। डिज़ाइन बनने के बाद उसकी प्रिंटिंग होती है। प्रिंटिंग मतलब छापा जाता है। तो उस प्रिंटिंग के लिए भी कंप्यूटर की ही हेल्प होती है, क्योंकि प्रिंटिंग मशीन्स जो होते हैं वो भी कंप्यूटर से ही अटैच होते हैं, इसीलिए प्रिंटिंग में भी कंप्यूटर की हेल्प पड़ती है। चाहे फिर वो न्यूज़पेपर प्रिंट करना हो, बुक प्रिंट करना हो, या तो फिर मैगजीन प्रिंट करना हो। ओके, हर एक चीज़ में कंप्यूटर की ही ज़रूरत पड़ती है। Now in space research, space research मतलब हमारे साइंटिस्ट जो होते हैं वो आकाश में, अंतराल में कुछ स्पेस स्पेसशिप्स छोड़ते हैं या सैटेलाइट्स जाती है या मिसाइल्स जाते हैं, रॉकेट्स जाते हैं। जैसे लास्ट टाइम हमने मंगलयान भेजा था, तो वो जो वहाँ पे जाते हैं, ये सब जो स्पेसशिप्स होते हैं ये स्पेस में जाते हैं, तो वो क्यों जाते हैं? तो स्पेस में क्या चलता है, स्पेस कैसे है, ये हमारा जो आकाश है, जो सौर मंडल जिसे कहा जाता है, वो कैसे है, प्लैनेट्स कितने हैं, ये सारी जो इंफॉर्मेशन होती है, ये सारी इंफॉर्मेशन हमें कंप्यूटर की हेल्प से ही मिली जाती है। इसीलिए साइंटिस्ट जो है वो स्पेस में मिसाइल्स, रॉकेट्स, इंफॉर्मेशन लाने के लिए, स्पेस के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो helps in finding information about space, used for sending rockets into space. हमें साइंटिस्ट जो है वो स्पेस में रॉकेट्स, मिसाइल, सैटेलाइट्स सेंड करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होता है कंप्यूटर का, because हर एक चीज़ कंप्यूटर के हेल्प से ही की जाती है, right. Now at railway station and airport for booking tickets, giving information about arrival and departure timings of trains and aeroplanes. अब रेलवे स्टेशन हो या एयरपोर्ट हो, वहाँ पर भी कंप्यूटर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वाई? क्योंकि हमें अगर ट्रेन की टिकट्स बुक करनी हो, घर बैठे ट्रेन की टिकट्स या प्लेन की टिकट्स बुक करनी हो, तो कंप्यूटर के थ्रू हम बुक कर सकते हैं। उन्हें रिजर्वेशन कहा जाता है। वो रिजर्वेशन हमें करना है तो हम रिजर्वेशन या तो फिर उसे ई ई टिकट्स कहा जाता है, जो कि हम रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट के पे ना जाते हुए घर बैठे ही कर सकते हैं। प्लस रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट में जो कंप्यूटर यूज़ किया जाता है तो उसमें ट्रेन हो या प्लेन हो, कब कौन सा प्लेन या कब कौन सा ट्रेन कौन से स्टेशन से निकल चुका है या कौन से स्टेशन पे कितने बजे पहुंचेगा, ये जो इन प्लेन्स का और ट्रेन्स का जो स्टेटस होता है, मतलब कौन कहाँ कब पहुंचेगा, ये सारा रिकॉर्ड जो है कंप्यूटर की हेल्प से रखा जाता है और कंप्यूटर की हेल्प से ही उन्हें हर एक स्टेशन पे प्रोवाइड किया जाता है। तो इसीलिए कंप्यूटर्स रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पे भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। इससे इसको इससे और भी ज़्यादा जगहों पर कंप्यूटर यूज़ किया जाता है, जो कि मैंने आपको आपकी वर्कशीट्स में दिया गया है, right. Now this lesson is over now, explanation and reading is over. Now what you have to do, you have to solve the exercise in your textbook. ये जो एक्सरसाइज है ये मैंने आपको पीडीएफ फाइल सेंड की है एक्सरसाइज की, तो ये वो एक्सरसाइज जो है वो आपको नोटबुक में भी लिखनी है एज वेल एज आपको टेक्स्ट बुक में भी कंप्लीट करनी है। Okay, thank you.